हेलो फ्रेंड्स यहाँ पर वेस्ट बंगॉल गॉर्मेंट दौरा स्टाफ नर्स ग्रेट सेगंड की बंपर वेकेंसी निकाली गई है आज मैं इस वीडियो में आपके साथ टोटल लंबर वेकेंसी, अप्लाई करने की डेट, अप्लाई करने की लास्ट डेट, कौलिफिकेशन, एज लिमिट, वेकेंसी की डिस्टिबूशन, ओनलाइन अप्लाई करने का प्रॉसेस इन सभी के बारे में डिटेल से डिसकस अगर आप इस चैनल पे पहली बार आएं हैं तो हमाए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और पास में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजे जिससे की लेटिस्ट वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे तो फ्रेंड्स यहाँ पर वेस्ट बेंगाल हेल्थ रिक्यूट्मेंट बोल्ट दोरा स्टाफ नर्स ग्रेट सेकेंड की वेकेंसीस निकाली गई हैं जैसा कि आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं ओनलाइन अप्लिकेशन आर इन्वाइटेड फ्रॉम इंडियन सिटीजन फॉर रिक्यूट्मेंट टू दा पोस्ट ऑफ स्टाफ नर्स ग्रेट सेकेंड अंडर हेल्थ एंड फैमिली वेलफेर डिपार्टमेंट गॉर्मेंट और वेस्ट बंगाल जी हाँ दोस्तों यह वे जैसे पहले ओफीसियल वेबसाइट www.wbhrb.in पर आपको अपना अप्लिकेशन फॉर्म समिट कर देना है यहाँ पर आपकी सैलरी 29,800 रुपए पर मन्त प्लस लैविल नाइन रूल 2019 प्लस आपको यहाँ पर एडिशनल भत्ते भी दिये जाएंगे अब यहाँ पर टोटल नंबर ओव वेकेंसीज की बात की जाए तो 6,114 यहाँ पर टोटल नंबर ओव वेकेंसीज हैं इसे कैटेगरी वाइस डिवाइड किया गया है यहाँ पर 80-20 का रेशियो रखा गया है जी एनम कंडिडेट्स के लिए मेल और फीमेल के लिए अलग-अलग कैटेगरी के लिए अलग-अलग वेकेंसीज निकाली गई हैं जबकि यहाँ पर Basic BSC Nursing Only for Females के लिए वेकेंसीज निकाली गई हैं और Post Basic BSC Nursing Only for Females के लिए यहाँ पर अलग से वेकेंसीज निकाली गई हैं अब फ्रेंड्स यहाँ पर Qualification की बात की जाए तो अगर आपने जी एनम, Basic BSC Nursing, Post Basic BSC Nursing, Nursing Training School, College से किया है जो की Indian Nursing Council या फिर State Nursing Council से मानिता प्राप्त है तो आप इस फॉर्म के लिए एलेजबल है Point B, Registration Certificate from West Bengal Nursing Council आपके पास यहाँ पर Registration Certificate होना चाहिए जो की West Bengal Nursing Council से Registered हो Point C, Knowledge of Bengali, Nepali, Spoken and Written आपको यहाँ पर Bengali और Nepali Language बोलनी और लिखनी आनी चाहिए अगर यहाँ पर एज की बात की जाए तो not less than 18 years आपकी एज 18 साल से कम नहीं होनी चाहिए and not more than 39 years और 39 years से आपकी एज जादा नहीं होनी चाहिए अगर यहाँ पर online apply करने की fees के बारे में बात करें तो candidates must submit the online application fee amounting to rupees 160 जी हाँ दोस्तों यहाँ पर आपको 160 rupees online fees submit करनी है यहाँ पर इस account number में आपको अपनी fees को submit करना है money order check bank draft and cash etc shall not be acceptable आपको money order check bank draft and cash इन माध्यमों से पैसे को transfer नहीं करना है अगर आपको इस notification से related कोई भी doubts हो कोई भी आपकी समस्य हो तो आप मुझे comment कर सकते हैं और अगर आपको यह video पसंद आई हो तो हमाए चैनल को subscribe कर दीजे और video को like भी कर दीजे इस advertisement की link मैंने अपने description box में mention कर दी है आप वहाँ से भी इसे download कर सकते हैं यह थार आपको बहाँ जुड़ कर दाण हो उत्या है